Good morning to everyone. मैं वीणा खैर पीपी सवानी सारा परिवार की तरफ से आप सबका हार्दिक स्वागत करती हूँ। कक्षा सात, विषय हिंदी, पाठ छः, डॉक्टर विक्रम साराभाई। विद्यार्थी मित्रों, इस इकाई का प्रकार है जीवनी। हम सब जानते हैं कि डॉक्टर विक्रम साराभाई कौन थे। तो डॉक्टर विक्रम साराभाई एक महान वैज्ञानिक थे कि भारत स्वतंत्र होने के बाद विज्ञान के क्षेत्र में कई वैज्ञानिकों ने महत्वपूर्ण कार्य किए हैं। इनमें से एक है डॉक्टर विक्रम साराभाई। हमारे जीवन को सुविधापूर्ण बनाने में वैज्ञानिकों का प्रमुख योगदान रहा है। प्रस्तुत इकाई में हमें विक्रम साराभाई जैसे अद्भुत व्यक्तित्व से परिचित कराती है, जिन्होंने विज्ञान, प्रौद्योगिकी, शिक्षा, उद्योग, वाणिज्य, व्यवसाय, प्रबंध आदि अनेक क्षेत्रों में देश की प्रगति के लिए उल्लेखनीय कार्य किया है। उनके जीवन की घटनाओं से प्रेरित होकर अवलोकन, परीक्षण एवं परिश्रम से वैज्ञानिक दृष्टिकोण विकसित कर हम भी महान वैज्ञानिक बन सकते हैं और मानव जाति की अनुपम सेवा कर सकते हैं। प्रस्तुत पाठ में डॉक्टर विक्रम साराभाई के जीवन तथा कार्यों का परिचय दिया गया है। तो चलो विद्यार्थी मित्रों, देखते हैं हम डॉक्टर विक्रम साराभाई शब्दार्थ के साथ। एक ऐसे महान वैज्ञानिक थे जब वे मात्र दो वर्ष के थे कि एक ऐसे महान वैज्ञानिक थे जब वे कितने साल के थे? तो दो साल के थे। तब गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर ने भविष्यवाणी की थी कि यह बालक बड़ा होकर बहुत यशस्वी बनेगा। यशस्वी यानी नामी, खूब नामना कमाएगा, कि एक बड़ा यशस्वी बनेगा, वह अपनी नामना प्राप्त करेगा। और उस बालक बालक ने उनकी भविष्यवाणी अपने कर्मों से सच साबित कर डाली। साबित करना यानी सिद्ध कर डाली कि वह भविष्यवाणी वह बालक ने सिद्ध कर डाली। क्या आप जानते हैं वे कौन थे? वे थे हमारे महान वैज्ञानिक डॉक्टर विक्रम साराभाई। कि वे कौन थे? तो विक्रम साराभाई। डॉक्टर विक्रम साराभाई का जन्म 12 अगस्त सन 1919 को अहमदाबाद में हुआ था। देखो विद्यार्थी मित्रों, इस आ, इस लाइन के नीचे आप अंडरलाइन कीजिए। क्यों? क्योंकि आपको प्रश्न पूछा जा, जा सकता है कि डॉक्टर विक्रम साराभाई का जन्म कब और कहाँ हुआ था। तो डॉक्टर विक्रम साराभाई का जन्म 12 अगस्त सन 1919 को अहमदाबाद में हुआ था।
उनका परिवार एक प्रतिष्ठित उद्योगपति परिवार था। प्रतिष्ठित यानी इज्जतदार, प्रसिद्ध कि परिवार यानी कुटुंब कि उनका परिवार कैसा था? एक इज्जतदार उद्योगपति कुटुंब था। पिता का नाम अंबालाल तथा माता का नाम सरला देवी था। उनके पिता का नाम क्या था? अंबालाल और माता का नाम सरला देवी। विक्रम साराभाई आठ भाई बहन थे। बाल्यकाल से प्रतिभावान विक्रम साराभाई के बचपन का यह प्रसंग उनके सफलता हासिल करने के बुलंद इरादे को दर्शाता है। प्रतिभावान प्रतिभावान यानी तेजस्वी, बुद्धि वाला, बुलंद यानी ऊंचा, इरादा यानी इच्छा, संकल्प कि उनका जो क्या है कि उनका यह बचपन का एक प्रसंग है प्रसंग है कि जो उन्हें सफलता हासिल करने के लिए एक आ, उस, उन्होंने इरादा इरादा यानी कि उसने संकल्प की किया था, इच्छा प्रकट की थी। जब वह पाँच छः पाँच छः साल के थे तो अपने परिवार के साथ शिमला गए। कि वह कितने साल के थे? पाँच छः साल के थे तब वह शिमला गए। शिमला में उनके पिता श्री अंबालाल के नाम ढेरों चिट्ठी आती। ढेरों यानी खूब सारी, कि उनके पिता के नाम बहुत सारी चिट्ठी आती थी। यह देखकर बालक विक्रम के मन में भी इच्छा हुई कि उनके नाम भी खूब सारे पत्र आए। कि उसने देखा कि मेरे पापा के नाम के, मेरे पिताजी के नाम की कितनी सारी चिट्ठी आती है, तो उन्हें यह देखकर उन्हों उन्होंने भी यह इच्छा प्रकट की कि मैं भी ऐसा कोई काम करूँ कि जिससे मेरे नाम पे भी इतनी सारी चिट्ठियाँ आए। इसीलिए कई लिफाफों पर अपना नाम तथा पता पता लिखा और डाकघर में डाल दिए। क्या किया उन्होंने? उसे लगा कि मेरे पिताजी ने ऐसे नाम और आ, पता लिख दिया होगा तो उनके नाम पे चिट्ठी आई होगी, तो मैं भी ऐसा करूं। तो उन्होंने एक लिफा लिफाफों के पर एक आ, अपना पता और नाम लिख दिया और डाकघर में डाल दिया। फिर क्या था, उनके नाम पर ढेरों चिट्ठियाँ आने लगी। तो उन विक्रम साराभाई ने ऐसा किया तो उनके नाम पर भी बहुत सारी चिट्ठी आने लगी। पिता ने देखा तो उनके मन में बालक विक्रम के इस काम के पीछे के उद्देश्य को जानने की इच्छा हुई कि उन्होंने इच्छा प्रकट की, कौन सी, कि यह विक्रम साराभाई, विक्रम ने यूँ ऐसा क्यों किया। तो आ, उनका जो उद्देश्य है वह उसने उद्देश्य को जानने के लिए उसका उद्देश्य क्या था कि उसने ऐसा किया, ऐसी इच्छा प्रकट की। असलियत मालूम होने पर उन्हें हंसी आई। असलियत यानी वास्तविकता, उसको वास्तविकता पता चला कि अपने पिता के नाम पे जो चिट्ठी आ रही थी, इसलिए यह देखकर उन्होंने भी ऐसा किया, तो यह असलियत उनको पता चला तो वो, वो भी हंसने लगे। लेकिन सफलता पाने की इच्छा जानकर अच्छा भी लगा। लेकिन एक तरफ से उसे ऐसा भी लगा कि मेरे बेटे ने जो सफलता प्राप्त की है, यह इच्छा जानकर भी उन्हें अच्छा लगा। जब वह आठ साल के थे तो साइकिल पर विभिन्न कलाबाजियाँ करते और लोगों को अचंभित कर देते।
कलाबाजी यानी करतब, अचंभित यानी विस्मित, आश्चर्यचकित के साइकिल पे अलग अलग प्रकार से करतब करते थे और सब लोगों को आश्चर्यचकित कर देते थे। उन्हें साहसिक कारनामे प्रिय थे के उन्हें जो साहसिक यानी जो साहसपूर्ण कार्य करते हैं ऐसे कारनामे बहुत प्रिय थे। गणित तथा भौतिकी के प्रति उनकी गहरी दिलचस्पी थी। भौतिकी यानी भौतिक शास्त्र, कि भौतिक शास्त्र और गणित के प्रति उन्हें बहुत दिलचस्पी थी, बहुत उन्हें और रस था, दिलचस्पी यानी बहुत रस था। उन्होंने देखो यहाँ पे उनका अभ्यास दिया गया है कि उन्होंने मैट्रिक की परीक्षा सन 1934 में पा, पास की। सन 1934 से सैंतीस में गुजरात कॉलेज अहमदाबाद की अहमदाबाद से इंटर की पढ़ाई की। सन 1937 में इंग्लैंड चले गए। सन 1940 में कैम्ब्रिज से गणित एवं भौतिकी में बीएससी की परीक्षा में सफलता प्राप्त की। तत्पश्चात द्वितीय विश्व युद्ध के शुरू होते ही विक्रम साराभाई भारत लौट आए कि ये उनका अभ्यास है। और जब दूसरा विश्व युद्ध शुरू हो रहा था तब वह भारत लौट आए थे। भारत में उन्होंने सर सी वी रामन तथा डॉक्टर होमी भाभा का होमी भाभा का सानिध्य मिला। वहाँ राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन से बड़े प्रभावित हुए। सन 1942 में वह मृणालिनी स्वामीनाथन के साथ विवाह सूत्र में बंधे के उन, उनके आंदोलन में किसने किसने भाग लिया था? तो सर सी वी रामन और डॉक्टर होमी भाभा ने भाग लिया था। और फिर 1942 में क्या हुआ? तो 1942 में मृणालिनी स्वामीनाथन, उसकी वाइफ का नाम क्या था? मृणालिनी स्वामीनाथन, उसके साथ वह उन्होंने विवाह किया। आपको अगर ऐसा प्रश्न पूछा जाए कि विक्रम साराभाई को भारत में किन वैज्ञानिकों सानिध्य में किन वैज्ञानिकों का सानिध्य मिला, तो विक्रम साराभाई को भारत में सर सी वी रामन तथा डॉक्टर होमी भाभा जैसे वैज्ञानिकों का सानिध्य मिला। आगे देखते हैं। उन्होंने अंतरिक्ष की गहराइयों से आने वाले रहस्यमय कॉस्मिक किरणों पर अनुसंध अनुसंधान करके कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से सन उन्नीस में पीएचडी की उपाधि हासिल की। बराबर। अंतरिक्ष यानी आकाश और कॉस्मिक किरणें यानी कि ब्रह्मांड में ब्रह्मांडीय किरणें, जो ब्रह्मांड में से किरणें आते हैं उसे क्या कहते हैं? कॉस्मिक किरणें। तो उनके ऊपर उन्होंने कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय जो विश्वविद्यालय का नाम है, सन उन्नीस सौ सैंतालीस में पीएचडी उन्होंने पीएचडी हासिल की। किस पे? तो अंतरिक्ष की गहराइयों से आने वाली रहस्यमय कॉस्मिक किरणों पर। ब्रह्मांड तथा सौर मंडल में कई जटिल प्रश्नों का प्रायोगिक हल निकालने का श्रेय डॉक्टर विक्रम साराभाई को प्राप्त है।
कि ब्रह्मांड तथा सौरमंडल कोई भी प्रश्न हो तो उसके जटिल यानी उलझे हुए कठिन प्रश्न तो उसका यश किसे प्राप्त होता है? तो उसका यश डॉक्टर विक्रम साराभाई को प्राप्त होता है। यह उन्हीं का सुझाव था कि कॉस्मिक किरणों पर प्रयोग के लिए हिमालय की ऊंची चोटियाँ सर्वाधिक उपयुक्त एवं अनुकूल होगी। कि इनका ही सुझाव था कि जो ब्रह्मांड में से जो ब्रह्मांडीय किरणों है उसके ऊपर प्रयोग करने के लिए कौन सी जगह आवश्यक थी, तो हिमालय की ऊंची चोटियाँ ही सबसे अनुकूल और उपयुक्त यानी कि उपयोगी ठीक बराबर अनुकूल होगी। इसलिए भारत सरकार ने गुलमर्ग में वैज्ञानिक उपकरणों से लैस एक प्रयोगशाला स्थापित की। डॉक्टर विक्रम साराभाई के निजी प्रयासों से सन उन्नीस सौ सैंतालीस में भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला अहमदाबाद में स्थापित हुई। कि विक्रम साराभाई के प्रयास यानी उसने प्रयत्न किया तो उसके प्रयत्नों से ही उन्नीस सौ सैंतालीस में यह प्रयोगशाला अहमदाबाद में स्थापित की गई, जिससे वह आजन्म संबंध रहे। साथ ही उन्होंने देश में वस्त्र उद्योग की तकनीकी समस्याओं के हल निकालने में के उद्देश्य से अहमदाबाद में ही टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज रिसर्च एसोसिएशन की आधारशिला रखी। कि उन्होंने ये जो वस्त्र उद्योग के लिए भी उन्होंने कौन सी आधारशिला रखी, कौन सी आ, कौन सी इंडस्ट्रीज उन्होंने रिसर्च की, तो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज रिसर्च एसोसिएशन। भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला डॉक्टर विक्रम साराभाई परमाणु शक्ति, अंतरिक्ष विकिरण, सूर्य, ग्रह, तारा, प्लाज्मा, भौतिकी और खगोल पर कार्य करते रहे। देखो यहाँ पे भी एक प्रश्न आता है, कौन सा, कि विक्रम साराभाई ने विक्रम साराभाई ने किन विषयों पर कार्य करते रहते थे, तो डॉक्टर विक्रम साराभाई परमाणु शक्ति, अंतरिक्ष विकिरण, सूर्य, ग्रह, तारा, प्लाज्मा, भौतिकी और खगोल पर वह कार्य करते रहते थे। सन उन्नीस सौ इकसठ में वे परमाणु ऊर्जा आयोग के सदस्य बनाए गए। देखो किसके सदस्य बनाए गए, तो परमाणु ऊर्जा आयोग के। डॉक्टर भाभा की मृत्यु के पश्चात परमाणु ऊर्जा संस्थानों का भार युवा वैज्ञानिक डॉक्टर विक्रम साराभाई के कंधों पर भी आ गया। उन्होंने भारतीय अनुसंधान केंद्र का गठन किया। डॉक्टर विक्रम साराभाई इसके पहले अध्यक्ष बने। यह उनकी अगुवाई एवं अथक परिश्रम का ही परिणाम है कि भारत में दूरसंचार, दूरदर्शन एवं मौसम विज्ञान के लिए प्रक्षेपित अनेक उपग्रह अंतरिक्ष में सफलतापूर्वक कार्य कर रहे हैं। कि डॉक्टर भाभा के मृत्यु के बाद आ, सारा बोझ किसके कंधों पे आ गया था, तो डॉक्टर विक्रम साराभाई। उन्होंने क्या किया था, भारतीय अनुसंधान केंद्र पहले गठन यानी गहन किया, फिर डॉक्टर विक्रम साराभाई उसके पहले अध्यक्ष बने और उसके अथाग परिश्रम का ही यह परिणाम है कि वह भारत में दूरसंचार, दूरदर्शन और मौसम विज्ञान के लिए प्रक्षेपित यानी कि अवकाश में स्थापित किया गया हुआ और उनके उपग्रह अंतरिक्ष में सफलतापूर्वक कार्य कर रहे हैं। आगे देखते हैं। डॉक्टर विक्रम साराभाई ने अपना संपूर्ण जीवन भारत तथा विज्ञान के समग्र विकास के लिए समर्पित कर दिया कि उन्होंने अपना पूरा जीवन विज्ञान के लिए, पूरा जीवन भारत तथा विज्ञान के लिए पूरा जीवन समर्पित कर दिया। भारत के विकास में उत्कृष्ट योगदान के लिए उन्हें कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय सम्मान प्राप्त हुए કે ભારતના વિકાસ માટે જે એમણે યોગદાન આપ્યું હતું એ યોગદાન માટે એમણે ઘણા બધા રાષ્ટ્રીય અને આંતરરાષ્ટ્રીય સન્માન સન્માનિત પણ કર્યા હતા। देखो उन्हें कौन कौन सा अवार्ड मिला था वह अब देखते हैं कि सन उन्नीस में उन्हें डॉक्टर शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार, सन उन्नीस में पद्म भूषण तथा सन 1972 में मरणोत्तर पद्म विभूषण जैसे अलंकरणों से नवाजा गया है। निशस्त्रीकरण से संबंधित कई महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों में भी भारत के प्रतिनिधि रहे थे कि वह भारत के भी प्रतिनिधि बने थे। डॉक्टर डॉक्टर विक्रम साराभाई सन 1966 में International Council of Scientific Union के सदस्य रहे। सन उन्नीस सौ अड़सठ में संयुक्त संयुक्त राष्ट्र संघ में यूनेस्को के विज्ञान विभाग के अध्यक्ष बने। उन्हें इंडियन लियो इंडियन जियोलॉजिकल यूनियन का प्रमुख बनाया गया। देखो यहाँ पे उन्होंने कितना योगदान दिया है भारत देश को और विज्ञान में, तो उन्हें कहाँ कहाँ पे प्रमुख बनाया गया है वह भी यहाँ पे हम देखना देखेंगे। डॉक्टर विक्रम साराभाई सन 1970 में वियना शांति अंतर्राष्ट्रीय अणु मंच के चौदहवीं परिषद के प्रमुख बने। सन उन्नीस सौ इकहत्तर में संयुक्त राष्ट्र संघ परिषद के उप अध्यक्ष एवं बाद में विज्ञान विभाग के अध्यक्ष बनाए गए। वह केवल उच्च कोटि के वैज्ञानिक ही नहीं थे, बल्कि व्यवस्थाओं के बावजूद कला, शिक्षा एवं समाज के लिए पर्याप्त समय निकाल लेते थे। यह सब कार्य तो वह करते थे, और भी कौन से कार्य करते थे तो वह इतने व्यस्त थे फिर भी कला, शिक्षा और समाज के लिए भी समय निकाल लेते थे। उनके ही प्रयासों से अहमदाबाद में लोक विज्ञान केंद्र एवं नेहरू विकास संस्थान की स्थापना की गई कि लोक विज्ञान केंद्र और नेहरू विकास संस्था की स्थापना भी किसने की थी तो डॉक्टर विक्रम साराभाई ने। यहाँ वह जन सामान्य की विज्ञान के प्रति रुचि जागृत करने के लिए कार्य करते रहे कि लोगों के लिए सामान्य की विज्ञान के प्रति जो रुचि यानी रस जागृत करने के लिए वह कार्य करते रहते थे।
वह 21 दिसंबर सन 1971 की काली तारीख थी कि डॉक्टर विक्रम साराभाई को त्रिवेंद्रम में, त्रिवेंद्रम के लॉन्चिंग स्टेशन थुम्बा में कार्य निरीक्षण के लिए भेजा गया था। वहाँ वह एक होटल में ठहरे हुए थे। यहीं हृदय की गति रुकने की, रुकने से उनकी मृत्यु हो गई। उनके निधन से विज्ञान में नित नए आयामों को जोड़ने वाला एक जीवन चक्र सदा के लिए रुक गया। ऐसी महान प्रतिभा को सत सत नमन। क्या कहते हैं कि आपको अगर पूछा जाए कि डॉक्टर विक्रम साराभाई की मृत्यु कब और कहाँ हुई थी, तो डॉक्टर विक्रम साराभाई की मृत्यु 21 दिसंबर सन 1971 को त्रिवेंद्रम के निकट थुम्बा नामक स्थान पर हुई थी। और किसकी वजह से हुई थी? तो उन्हें हार्ट अटैक यानी कि हृदय की गति रुक गई थी, यानी कि हार्ट अटैक आया था, इसकी वजह से उनकी मृत्यु हो गई थी। और विज्ञान में नित नए जो नए नए कार्यों को जोड़ने वाला एक जीवन चक्र चल रहा था, वह सदा के लिए रुक गया। और ऐसी महान प्रतिभा को सत सत नमन। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पे हमारा पाठ ख़त्म होता है। अगर आपको कोई भी शब्द में ऐसा हो कि आपको समझ में ना आया हो तो आप मुझे क्लास में पूछ सकते हैं, मैं आपको समझाऊंगी। आपको इसके शब्दार्थ लिखने हैं एवं प्रश्न के उत्तर जो मैं आपको वर्कशीट में भेजूंगी वह भी आपको लिखने हैं। Thank you.